आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
एवरीवन, हमें क्वेश्चन गिवन है, यहाँ पे एक ही क्वेश्चन में हमें तीन पार्ट गिवन है। सबसे पहला है give example of hydrotropism and chemotropism. ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम पार्ट वन की बात करें तो पूछ रहा है Hydrotropism और Chemotropism का एग्जाम्पल। ठीक है, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Hydrotropism से। तो Hydrotropism होता है क्या है? Hydrotropism बेसिकली एक ऐसा ग्रोथ होता है, क्या होती है? जो ग्रोथ है वो किसकी तरफ होगी? वाटर की तरफ होगी। किसकी तरफ होगी? ग्रोथ टुवर्ड्स वाटर। ठीक है, अगर इसके एग्जाम्पल देखें तो एग्जाम्पल्स क्या होंगे? एग्जाम्पल हम देखते हैं सबसे पहले तो टोमेटो की रूट्स क्या रहेगी? टोमेटो की रूट्स एज वेल एज किसकी रूट्स, अगर हम बात करें तो रेडिश, किसकी? रेडिश, और उसके अलावा अगर हम देखें तो क्या? कैरेट। ठीक है, इनकी ग्रोथ कैसी रहती है? टुवर्ड्स द वाटर रहती है। ठीक है, सेकेंड पार्ट हमें पूछ रहा है दैट इज Chemotropism. क्या पूछ रहा है वो? Chemotropism. ठीक है, अब Chemotropism की बात करें तो Chemotropism का मतलब क्या होता है? बेसिकली इसका मतलब होता है जब ग्रोथ केमिकल स्टिमुलसेस की साइड में नेविगेटेड हो, यानी ग्रोथ, ठीक है, क्या होगा? ग्रोथ ऑफ ऑर्गेनिज्म। किसकी बात कर रहे हैं हम? ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ की बात कर रहे हैं। नेविगेटेड यानी किसके थ्रू वो नेविगेटेड होगी? नेविगेटेड बाय केमिकल स्टिमुलस। किसकी बात में हो रही है? केमिकल स्टिमुलस की टुवर्ड्स में क्या हो रही है? ग्रोथ शो हो रही है। ठीक है, और अगर उसका एग्जांपल देखें तो क्या होगा? पोलन ट्यूब। क्या होगा? पोलन ट्यूब, क्योंकि पोलन ट्यूब क्या करता है, वो किसकी तरफ मूव करेगा? ओव्यूल की तरफ मूव करता है। किसकी तरफ? ओव्यूल की तरफ मूव करता है। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम देखें तो हमें सेकंड दिया हुआ है, यानी यहाँ पे हमें गिवन है what do life process includes, यानी लाइफ प्रोसेस क्या इंक्लूड करती है। ठीक है, तो अगर हम बात करें हमारी लाइफ प्रोसेसेस की, तो लाइफ प्रोसेसेस में क्या क्या आता है? लाइफ प्रोसेस में आता है सबसे पहले तो ऑर्गेनाइजेशन। क्या आएगा? ऑर्गेनाइजेशन। उसके अलावा क्या आती है हमारी? मेटाबॉलिज्म। क्या आएगा? मेटाबॉलिज्म। ठीक है, उसके अलावा क्या आता है? मूवमेंट। क्या आता है? मूवमेंट, यानी जो हम लोकोमोशन शो करते हैं। ठीक है, एज वेल एज किसकी बात होती है? रिप्रोडक्शन। किसकी? रिप्रोडक्शन, यानी फॉर्मेशन ऑफ ऑफ स्प्रिंग। ठीक है, अगर हम नेक्स्ट पार्ट देखें तो हमें दिया हुआ है name some life processes in living beings, यानी कौन कौन सी लाइफ प्रोसेसेस हो रही है living beings में। ठीक है, तो कौन कौन सी लाइफ प्रोसेसेस होती है? सबसे पहले तो हम बात करते हैं किसकी? ग्रोथ होती है। ठीक है, और क्या क्या होता है? डिफ्रेंसिएशन। क्या होता है? डिफ्रेंसिएशन। डिफ्रेंसिएशन यानी हम समझे तो स्पेसिफिकेशन। ठीक है, उसके अलावा रेस्पिरेशन क्या होती है? रेस्पिरेशन की प्रोसेस होती है। उसके अलावा क्या होता है? डाइजेशन। क्या शो करेंगे ह्यूमन बीइंग?
डाइजेशन, ठीक है, एज वेल एज क्या शो करते हैं? एक्सक्रीशन। क्या करते हैं? एक्सक्रीशन। और ये किसका पार्ट है? ये सारी हमारी लाइफ प्रोसेसेस का पार्ट है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।